हैं आप? आपके अच्छे स्वास्थ्य और सुख जीवन की मंगल कामना करती हूँ। आपके अपने इष्ट देवों को कोटि कोटि नमन करते हुए, बड़ों को प्रणाम करते हुए video प्रारंभ करते हैं। ना तो माँ नाप कर देती है, ना तोल कर देती है, जिसको भी देती है माता दिल खोल कर देती है। माता रानी का जो चमत्कार है, महामाई की जो महिमा है, जगत जननी जिसका कल्याण कर देती है, और आप ये सोचो कि उसको कौन रोक सकता है। माता रानी के नाम का जयकारा लगाकर video प्रारंभ करते हैं। बोल सांचे दरबार की जय, माई मेरी सच्चियां जोता वाली माता तेरी सदा ही जय हो। महामाई तेरह अप्रैल से दो हज़ार इक्कीस, तेरह अप्रैल 2021 से 21 अप्रैल तक सभी के घरों में रहने वाली है, सबकी इच्छाएं पूरी करने वाली है। बहुत सारे ज्योतिषीय, शास्त्रीय, पूजनीय उपाय हम आप लोगों के बीच में ला रही हूँ, लाती रहूंगी, हर एक चीज आपके बीच में लाती रहूंगी। आपकी सारी मनोकामनाएं माँ भगवती जगत जननी पूरी करे, ऐसी मेरे मन से इच्छा है और माँ से प्रार्थना है, माँ के चरणों में अर्जी है, अरदास है कि कोई बच्चा ऐसा ना रहे जिसकी इच्छा पूरी ना हो। माँ बहुत समय हुआ, बच्चों ने बहुत उपाय किए, बहुत पूजा की, बहुत ध्यान किया, अब उनकी सुनो माँ, बच्चों का कार्य पूर्ण हो। आज की video में विवाह का एक महाशक्तिशाली उपाय लेकर मैं आपके बीच में, तो चलिए झटपट video प्रारंभ कर लेते हैं। लेकिन उससे पहले यदि चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा और बेल आइकन का बटन जरूर दबाइएगा, इससे आने वाली वीडियोस का नाम नोटिफिकेशन आपको मिले सबसे पहले। नवरात्रों की बहुत सारी वीडियोस आपके बीच में आ रही हैं और पहले भी आ चुकी हैं, जिनका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में छोड़ दूंगी, आप वो भी देखेंगे, उनसे भी आपको बहुत सारी मदद मिलेगी। आज फिलहाल मैं आपको एक मात्र ऐसा महाशक्तिशाली उपाय बता रही हूँ जो पहले नवरात्रे से आपको प्रारंभ करना है। ये बहुत सरल उपाय है। आप अच्छी तरह जानते हैं माँ भगवती को लौंग कितनी प्रिय है। यदि भोग में लौंग चढ़ाई जाती है तो भोग स्वीकार होता है। जैसे श्री हरि विष्णु को तुलसी जी चढ़ाई जाती है तो भगवान को भोग स्वीकार होता है, उसी प्रकार महामाई को लौंग चढ़ाई जाती है जिससे भोग स्वीकार होता है। बहुत सारे लोग एक लौंग के जोड़े पर पूरा व्रत रखते हैं। आप ये सोचिए एक लौंग के जोड़े में कितनी ताकत, कितनी शक्ति, कितनी महामाई की कृपा है कि वो आठ नौ दिन तक पूरे शरीर को संचालित करता है एक लौंग का जोड़ा। तो इतना पवित्र और इतना शक्तिशाली है वो लौंग का जोड़ा, जिससे आज मैं आपको उपाय करवाने वाली हूँ। अब आपको करना क्या है कि जितनी भी आपकी उम्र है, पच्चीस है, तीस है, अट्ठाईस है, बत्तीस है, सत्ताईस, जितनी भी आपकी उम्र है उतनी आपको अपनी उम्र के बराबर लौंग के जोड़े लेने हैं। लौंग के जो जोड़े लेने हैं, जो लौंग है वो खंडित नहीं होनी चाहिए, फूल वाली लौंग, अच्छी मोटी मोटी लौंग देख लीजिएगा, यानी कि पहले से व्यवस्था करके रखिएगा। अगर आपके पास आपकी एज बाईस साल की है तो आपको मतलब काउंटिंग में चवालीस लौंग और बाईस जोड़े हो जाएंगे। जोड़े का मतलब दो लौंग का एक जोड़ा, आप अच्छी तरह जानते हो लौंग कभी भी अकेले नहीं चढ़ती है, है ना, दो में चढ़ती है। जब हम धूप बत्ती करते हैं, अगरबत्ती करते हैं, हवन करते हैं, पूजन करते हैं, तो लौंग का जोड़ा ही चढ़ाया जाता है, तो जोड़ा एक माना जाएगा, ठीक है। तो आपने बाईस जोड़े, तो आपको कलावे से उसकी माला बना लेनी है।
कलावे में लौंग के जोड़े लगा लगा के आपको माला बना लेनी है। यदि आपसे माला नहीं बनती है तो आपको, क्योंकि हो सकता है कोई बच्चे, हाँ एक बात बीच में याद आ गई कि बहुत सारे बच्चे कमेंट में कह रहे हैं कि कुछ ऐसे आसान उपाय बताइए जो अब्रॉड में रहते हुए भी कर सकते हैं। अब तक मैंने आपको जितनी भी video अभी प्रसारित की हैं, चाहे मैंने अमावस्या की की है, चाहे मैंने जो भी नवरात्रों की भी कर रही हूँ, वो सारी ऐसी चीजें हैं जो अब्रॉड में मिलेंगी बहुत आराम से। और ये video आपसे नवरात्र, आपके पास नवरात्रों से कितने दिन पहले जाने वाली है, तो आप व्यवस्था कर सकते हैं, नहीं मिलती तो ऑनलाइन मंगा सकते हैं। तो इसलिए जहाँ चाह वहां रहा, ऐसी आसान चीजें बता रही हूँ जो आपको आसानी से मिलेंगी, घर में सबके होते हैं चीजें। तो मैंने कहा, मैं कहाँ पर थी कि यदि आप लोगों को लौंग की जोड़े की माला आपसे बन रही है कलावे में, बहुत अच्छी बात है। नहीं बन रही है तो एक लाल कपड़े में या पीले कपड़े में आप वो लौंग के जोड़े बांध लीजिए, जितनी आपकी आयु है। पहला नवरात्रा शुरू होगा, नहा धो के रेड कलर के लाल रंग के कपड़े पहने, जो बॉयज हैं, लड़कियां और लड़के। देखिए ये वाले नवरात्रि, चैत्र नवरात्रि की पूजन मैंने देखा है कि पीजी में भी जो लड़कियां और लड़के रहते हैं सब श्रद्धा और भक्ति के साथ करते हैं, सब करते हैं। तो इसलिए स्वयं करें तो अति ही उत्तम रहेगा, इसमें कुछ अलग नहीं करना। जब आपकी पूरी video हो जाएगी तो आपके मन में खुद ही भाव बनेंगे कि ये काम तो हम खुद ही कर लें। और मम्मी भी अगर सुन रही हैं और उनके बच्चे बाहर रहते हैं तो मम्मी तो चाहे तो ये कह भी सकती हैं उनसे कि बेटा ये तो आप कर लोगे तो बहुत उत्तम रहेगा, क्योंकि इसमें कोई भेद नहीं है। आपने अपनी उम्र के बराबर लौंग ले ली, या तो कलावे में पिरो के बहुत सुंदर सी माला बना ली, नहीं तो आपने उसे कपड़े में रख लिया अगर आपसे नहीं माला बन रही है। लाल या पीले थोड़े से कपड़ा, नया कपड़ा होना चाहिए, कॉटन का कपड़ा होना चाहिए, उसमें आपने बांध लिया। अब आपको सुबह उठ के नहा धोकर स्वच्छ वस्त्र धारण आपने करना ही है और माता रानी की पूजा करने के लिए बैठ जाना है। माँ को जितनी भी चीजें आपको अर्पित करनी है, सिक्का अर्पित करना है, कुमकुम लगाना है, श्रृंगार का सामान चढ़ाना है, गुलाब के फूल चढ़ाने हैं, खूब चढ़ाइए, मोगरा चढ़ाइए माँ को, इत्र चढ़ाइए माँ को। इत्र भी चढ़ की शीशे जरूर एक माँ के मंदिर में रख दीजिएगा। पूजन सामग्री मैंने अलग से नहीं बताई है क्योंकि पूजन सामग्री आप अच्छी तरह से जानते हो, पहली वीडियोस में भी बता चुकी हूँ, तो इसलिए बस इत्र मैं आपको याद दिला रही हूँ। इत्र और शहद दो चीज आपके मंदिर में जरूर होनी चाहिए, ठीक है ना। तो आपने इत्र भी चढ़ा, सब कुछ चढ़ा दिया। फिर आपने वो माला जो आपने बनाई है अपनी उम्र के बराबर लौंग की, वो माला माता रानी को पहना दीजिए प्रेम से, अपनी मनोकामना रखते हुए। ये अगर लड़की के लिए कर रहे हैं तो माता रानी को ये माला पहनानी है, और अगर लड़के के लिए ये उपाय किया जा रहा है तो वो माला माता रानी के चरणों में रखनी है। देखिए बहुत आराम से video को मैं इतनी धीरे धीरे बताती हूँ, आप धीरे धीरे सुना करिए, आप पूरी video नहीं सुनते हो और वही चीज जो मैं दो बार बता चुकी होती हूँ ना, वही कमेंट में पूछते हो।
ये अच्छी बात नहीं है, क्योंकि जब मैं दो तीन बार एक video में एक डेट भी बताती हूँ सब कुछ, फिर आप कमेंट में पूछते हो किस तारीख की है, तो वो ठीक नहीं है। इसलिए धीरे धीरे से बता रही हूँ। लड़कियों के लिए जो उपाय किया जाएगा तो माता रानी को माला पहनाई जाएगी, लड़के के लिए उपाय किया जाएगा तो चरणों में रखी जाएगी, ठीक है। और अगर वो माला नहीं बनी है लड़की से भी, तो फिर वो लाल कपड़े में बांध के चरणों में रख देंगी, और लड़का के लिए अगर कर रहे हैं तो पीले कपड़े में बांध के चरणों में रख देंगे। क्लियर? अब आपको पूरे नौ दिन सुबह और शाम जोत करनी है। आप व्रत रख रहे हैं तो भी, नहीं रख रहे हैं तो भी, ऐसी कोई बंदिश नहीं है कि आपको व्रत रखना ही रखना है। श्रद्धा से, प्रेम से, शक्ति से, सामर्थ्य से रख सकते हो तो रखो, और अगर नहीं रख सकते हो तो भी कोई बात नहीं। आपके मन में तो भाव है, आप मन से तो महामाई की पूजा कर रहे हो, मानसिक पूजा तो कर रहे हो, जो भी आपको करना है वो करो। दुर्गा चालीसे का पाठ जरूर करें लड़कियां और लड़के जो इस उपाय को करेंगे। प्रतिदिन सुबह, शाम को नहीं मैं कह रही हूँ, लेकिन सुबह जरूर दुर्गा चालीसा का पाठ करेंगे। माता रानी के सामने प्रतिदिन अपनी मनोकामना रखेंगे जो आपने माला उन्हें पहनाई है विवाह के लिए, कि हमारे विवाह होना है, ठीक है। वन परसेंट में अगर बिल्कुल ही लड़की और लड़के नहीं कर पा रहे हैं और वो मानते नहीं है, कभी-कभी ये भी परेशानी है पेरेंट्स के सामने कि बच्चे कुछ नहीं मानते, जबकि ये तो देखो माता रानी को तो लौंग अर्पित कर देना से बड़ा कोई कार्य हो ही नहीं सकता। फिर भी अगर बच्चे नहीं मानते तो उस कंडीशन में मम्मी इस कार्य को करे अपने बच्चे का नाम लेके, ठीक है। फिर आपने पूरे नौ दिन पूरी श्रद्धा और भक्ति से पूजा करनी है, सुबह शाम की जोत जलानी है। अगर व्रत नहीं रख पा रहे तो भी सात्विक भोजन ही खाना है। ऐसा नहीं है कि व्रत नहीं रख पा रहे हैं तो आप कुछ भी खाएंगे, या बच्चे अब्रोड में हैं, मम्मी यहाँ पूजा कर रही हैं, व्रत रख रही हैं और बच्चे अब्रोड में कुछ भी खा रहे हैं, तो फिर उस पूजा का फल देखो मिलता नहीं है। फिर आपको ऐसा लगता है कि हम बहुत सारे उपाय कर रहे हैं, हमें फल नहीं मिल रहा। तो जिसके निमित्त किया जा रहा है उसे अपने मन तन से सात्विक तो रहना चाहिए, चाहे वो व्रत रखे या ना रखे। तो ये बात अपने बच्चों को जरूर समझा दीजिए कि हम पूजा कर रहे हैं लेकिन तुम्हें इस प्रकार से रहना है। इतने संस्कार तो हिंदू संस्कृति ने दिए ही हैं, ये आपको करना। अब पूरे नौ दिन हो जाएंगे, रामनवमी हो गई, दसवीं के दिन नवमी तक वो माला माता रानी को पहनाए रखनी है, क्योंकि तब तक तो आप माँ की चौकी भी नहीं हटाओगे, वहां से कलश भी नहीं हटाओगे, सब कुछ लगा रहेगा। वो दसवीं के दिन तो पारण करोगे ना, वो भी मैं एक video में सारा बताऊंगी आपको कैसे करना है। फिलहाल सिर्फ उपाय की बात कर रहे हैं। तो आपने वो माला को अब माता रानी से ले लेना है, फिर उस माला को आप बहते जल में प्रवाहित कर दीजिए अपनी मनोकामना कहते हुए। अब अगर ये क्वेश्चन है कि बहते जल में प्रवाहित कैसे करें, हमारे वहां पर जल ही नहीं है, कहीं नदी नहीं है, कोई सरोवर नहीं है, कुछ नहीं है, हम बहते जल में, कोई नहर नहीं है, प्रवाहित नहीं कर पाते हैं। कोई बात नहीं, आप घर के आसपास जहाँ भी कहीं पौधे हैं, प्लांट्स हैं, आपका इतना ऊंचा गमला है, उसमें लगभग एक हाथ, जैसे ये एक हाथ है ना, इतना गहरा खोद लीजिए, इतना गहरा खुरपी से किसी चीज से खोद के और उसके नीचे उसको दबा दीजिए जो आपकी वो माला है, और उसको मिट्टी से दबा दीजिए।
गुप्त रूप से। अब क्या हुआ कि आपने माता रानी से हाथ जोड़कर प्रार्थना कर ली कि हे भवानी, हे कल्याणी, मेरा कल्याण करो, मेरी मनोकामना पूर्ण करो, मैंने हर कुछ आपके ऊपर सौंप दिया है, अब सौंप दिया इस जीवन का सब भार तुम्हारे हाथों में है, जीत तुम्हारे हाथों में, हे माँ मेरी हार तुम्हारे हाथों में। इस तरह से प्रार्थना करते हुए आप उसको वहां पर समर्पित कर दीजिए और फिर अपने घर में आ जाइए। आप ये देखिएगा कि मान्यता तो ये है कि अगर बहुत ही अधिक कठिनाई ना हो, बहुत ही अधिक कोई वैसे बड़े से बड़ा दोष इस लौंग के उपाय से मैं आपको क्या ही बोलूं, दूर हो जाता है। अब बिल्कुल ही कोई संकट हो तो नहीं कह सकती मैं, लेकिन इसने जिसने भी इसको किया है बहुत अच्छे रिजल्ट आए हैं, तो इसलिए इसको करिएगा, इससे रिजल्ट पॉजिटिव ही आएगा, पॉजिटिव ही आएगा, पॉजिटिव ही आएगा, मेरा ऐसा विश्वास है। इसी विश्वास के साथ ये नवरात्रों में विवाह का महाशक्तिशाली उपाय मैंने आपको बताया है। एक दिन करना है, नौ दिन तक पूजा आप करोगे ही, दसवें दिन आपने उसको विसर्जित कर देना है। तो देखिए आपके काम कैसे नहीं बनेंगे, विवाह के योग कैसे नहीं बनेंगे, जो भी बाधाएं आ रही हैं वो कैसे महामाई दूर नहीं करेगी। महामाई चाहे तो सब कुछ कर सकती है ना, तो ये भी काम क्यों नहीं करेंगी, अवश्य करेंगी। ऐसा मेरा अटूट विश्वास है कि हे महामाई मेरे बच्चों पर दया करना, जिसके भी जिसके भी बच्चे के मार्ग में, विवाह के मार्ग में बाधा आ रही है, रुकावट आ रही है, परेशान हो रहे हैं, मम्मी परेशान है, पापा परेशान है, बच्चे परेशान है, हे महामाई उनकी अर्ज जरूर सुनना, इन नवरात्रों में लगाई गई अर्जी को जरूर कबूल करना, ऐसी मेरी प्रार्थना है। तो इजाजत दीजिए, आज के लिए इतना ही। मिलती हूँ एक और महत्वपूर्ण video के साथ, तब तक हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। video अच्छी लगे तो लाइक कीजिए और जिसे जरूरत है उसको शेयर कीजिए, ये भी एक बहुत बड़े पुण्य का काम है। कमेंट बॉक्स में जय माता दी लिखना बिल्कुल मत भूलिएगा। अपना और अपने अपनों का ख्याल ख्याल रखिएगा। माँ माई के नाम का जयकारा लगाते रहिएगा, गुणगान करते रहिएगा। ईश्वर आपकी मदद करे।